जिस विषय में आज बात करने जा रहा हूं, इसको सुनते ही आधे से ज्यादा मन लोगों का यह हो जाएगा कि हम शायद जेल चले जाएंगे, हम पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लग सकता है या फिर हमारे साथ और बड़ी समस्या हो सकती है। पर अगर फिर आधा वीडियो आपने देख लिया तो आपको पता लगेगा कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ऐसा हो भी सकता है या नहीं, इसका पूरा सॉल्यूशन मिलेगा, कैसे ये भी पता चलेगा। देखिए दोस्तों, झूठे केसेस होते हैं, झूठे केसेस में हमेशा कोर्ट भिड़ते ही आपसे पिटिशन लगते ही रिप्लाई की डिमांड करने लग जाती है। आपको रिप्लाई देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ये वीडियो आज ये तय करके बताएगा। रिप्लाई नहीं देने से क्या नुकसान और क्या फायदे हो सकते हैं, ये भी इससे पता चलेगा। जरूरी बात क्या है? जरूरी बात यह है कि आपका केस मजबूत किस स्थिति में हो सकता है, रिप्लाई देने से या नहीं देने से, ये आपको जानना पड़ेगा इस वीडियो के थ्रू। इसीलिए दोस्तों बहुत कोशिश करते हैं कि आप एजुकेटेड हो जाएं, इसके लिए कोर्सेज चलाते हैं और इसका रिजल्ट ये है कि जितने लोगों ने ये कोर्सेज ज्वाइन किए कॉन्फिडेंट एंड स्ट्रांग है। आप जो इधर उधर रिसर्च करते हैं, बहुत सारे वीडियोस देखते हैं, कंटेंट्स पढ़ते हैं, बहुत सारी स्टडी कर रहे हैं, उसको अपने केस से कोरिलेट करने के लिए आपको एकदम से कुछ नहीं मिलता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। यहां पर हम यही एडवांटेज आपको देते हैं कि इधर आपके साथ प्रॉब्लम आई, इधर सॉल्यूशन मिला। यानी कि जो कोर्सेज होते हैं ये इंडिविजुअली आपके केस को दिमाग में रखते हुए आपके लिए ही डिजाइन किए जाते हैं। यानी आप जब भी चाहें आपको judgments, case laws, references, guidelines और भी न जाने क्या-क्या आपको हर वक्त उपलब्ध रहते हमारी अनुभवी टीम के द्वारा। तो अगर आप इन कोर्सेज का हिस्सा होना चाहते हैं, दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे डिटेल ले लीजिए और फिर ज्वाइन कर लीजिए। आप कानूनी समस्या में समाधान चाहते हैं, अपॉइंटमेंट बुक कराइए, पेड है, उसके बाद आप आराम से बात कर सकते हैं, दिए हुए टाइम पर आपके पास कॉल आएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल सैफ, Legal Eagle चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आप किसी भी वक्त कहीं भी किसी भी स्टेज पे केस में हो, आपको ये चीज तो हमेशा फेस करनी पड़ती है कि कोर्ट आपसे रिप्लाई की उम्मीद करती है। खास तौर से मेंटेनेंस के केसेस में हमेशा ऐसा होता है कि एक mechanical form of justice follow किया जाता है। क्वांटम ऑफ मेंटेनेंस डिसाइड करने के लिए रजनीश वर्सेस नेहा जब से आया है, हर कोर्ट यही डिमांड करती है, लाओ जी आपका रिप्लाई लाओ, पत्नी ने दे दिया है, चलिए उन्होंने एफिडेविट भी दे दिया होगा, नहीं दिया हो तो उसके अलग एक कार्रवाई होती है, उस पर आप अलग से वीडियो देख सकते हैं, मैंने बना रखा है। पर फिलहाल यहां पर जो मैं बताना चाहता हूं वो ये है कि क्या आपको रिप्लाई देना चाहिए, नहीं देना चाहिए।
क्या करना चाहिए? इससे पहले ये जान लीजिए कि अगर आपकी पत्नी वहाँ पर झूठ बोल रही है तो फिर क्या आपको बिल्कुल नहीं लगता है कि वो झूठ बोल रही है, झूठे केसेस बता रही है, कोर्ट को मनगढ़ंत कहानियाँ सुना रही है? तो मुझे ये पिक्चर जो है, ये सूरत जो है, ये कोर्ट को क्लियर करनी चाहिए। क्या बिल्कुल नहीं लगता है? लगता है ना, मन में तो एक हुक आती है ना, पर अक्सर यहाँ पर यह दबाव बनाया जाता है कि वो आपकी वाइफ है, मेंटेनेंस देना पड़ेगा। ऐसा कानूनी सलाहकार अक्सर कहते हुए दिखते हैं, आपके भी कहते होंगे शायद, और अगर कहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा। आपको अगर इस तरह की सलाह दी जाती है तो आपको हमेशा ध्यान रखना है कि ऐसा करने पर आपका नुकसान ज्यादा है। तो फायदा किसमें? फायदा इसमें है कि आपका जो केस है वो हमेशा आपत्ति पर चलना चाहिए, जो यहाँ पर भी आती है। जब आप ये केस फेस करते हैं तो मन में भी आपत्ति आती है, भाई मैंने ऐसा कुछ किया ही नहीं जितनी कहानी ये सुना रही है। बल्कि आपको झूठा साबित करने के लिए पत्नी 498 के एफआईआर और डीवी का रेफरेंस भी दे देती है कि देखिए साहब मेरे साथ तो हुआ है अत्याचार, जबकि उनसे कोई वहाँ पे भी वो कुछ साबित नहीं करके बैठी है, पर वो लॉज हो गए हैं इसलिए वो फाइल हो गए हैं इसलिए अत्याचार हुआ है साहब। वहाँ भी झूठ बोल रही है, यहाँ भी झूठ बोल रही है। तो इसलिए उन केसेस की तो परवाह आपको करनी ही नहीं है, बल्कि उसका क्लैरिफिकेशन बता देना है कोर्ट को कि वहाँ भी एविडेंस नहीं दिया, बिना एविडेंस के ही केस चल रहा है। पहली चीज, हमेशा आपको आपत्ति या ऑब्जेक्शन लगाकर कोर्ट में अपना जवाब देना चाहिए, यानी आपको रिप्लाई नहीं देना है, जिसको आमतौर पर रिप्लाई कहा जाता है। आपको आपत्ति दर्ज करानी है। देखिए, आपत्ति में सबसे टॉप पे होना चाहिए कि एविडेंस दिखाया जाए। अब अक्सर क्या होता है कि इंटरिम मेंटेनेंस के केस में कोर्ट ये कह देती है साहब ये तो ट्रायल का विषय है और इंटरिम तो हम लगाएँगे ही क्योंकि आपकी पत्नी ने यहाँ एप्लीकेशन दी है। देखिए, मेंटेनेंस कुछ भी हो हमेशा साबित करने पे मिलता है, चाहे वो डीवी के केस में हो और चाहे वो 125 सीआरपीसी के केस में। 125 सीआरपीसी में भी मेंटेनेंस उसको ही मिलेगा जो वाइफ है, गलत। मेंटेनेंस उसको मिलेगा जो पत्नी तो है मगर निग्लेक्टेड और रिफ्यूज होने के दावे नहीं कर रही है, सबूत देके बैठी है और खुद की असक्षमता साबित करके बैठी है, साबित करके बैठी है, यानी सबूत दिए हैं। ये नहीं कि सिर्फ कह दिया कि साहब ठीक है मेरे पास नौकरी नहीं है, जॉब नहीं है, नहीं। कई बार ऐसा झूठ बोलकर कई पत्नियाँ ले लेती हैं, तो साबित करना जरूरी है क्योंकि जो जॉब करती है उसको मेंटेनेंस नहीं मिलेगा। मेरे हिसाब से यहाँ तक बात समझ में आई होगी। अब यहाँ पर डीवी में भी समझ लीजिए, पीड़ित होने के सबूत देना जरूरी है, अन्यथा केस नहीं चल सकता। देखिए साहब, एविडेंस एक्ट हमेशा लागू रहता है और बर्डन ऑफ प्रूफ पिटिशनर पर ही लागू रहता है, रिस्पोंडेंट को कुछ साबित नहीं करना है। तो आप अगर विरोध करते हैं, रिप्लाई नहीं देते, कोर्ट आप पे दबाव बनाती है, तो क्या कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगेगा? नहीं। क्यों नहीं लगेगा ये मैं आगे बताता हूँ। क्या आपको जेल भेज दिया जाएगा? नहीं। क्यों नहीं भेजा जाएगा? इसलिए नहीं भेजा जाएगा क्योंकि आप सिविल केसेस के तरीके से मेंटेनेंस के केस को डील कर रहे हैं। हाँ, यह अलग बात है कि मेंटेनेंस लगने के बाद थोड़ा सा दंड फंद करके कोर्ट आपको फंसाने की कोशिश करती है, पर वहाँ तक स्टेज आई नहीं है। अब कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट इतना हैवी नहीं होता, वो पेनल्टी बेस्ड होता है, वो भी तब है जब आपने ऑब्जेक्शन लगा रखा है तो कोर्ट मजबूर हो जाती है ये बात करने के लिए, ये दावा पेश करने के लिए कि आप गलत हैं। यानी कि यहाँ एक मजबूरी फंस जाती है कि आपने ऑब्जेक्शन डाल रखा है। अब कभी कभी क्या होता है, कुछ जो लगता है कि दमदार सोचते हैं अपने बारे में तो मजिस्ट्रेट या जज साहब दबाव बना देते हैं और उस पर लिख देते हैं कि आप डिसोबे कर रहे हैं कोर्ट के ऑर्डर को। कोर्ट का ऑर्डर जो है वो कानून के अंतर्गत हो तो वो डिसोबे होता है, वो कंटेम्प्ट होता है, अदरवाइज़ नहीं होता। आप वहाँ पर section five of contempt of court लगाकर सीधा मजिस्ट्रेट साहब के ऊपर दावा कर सकते हैं कि फेयर क्रिटिसिज्म जो है कोर्ट का करना मेरे पास जायज़ हक है मेरा। सेक्शन फाइव आपको राइट देता है कि आप कोर्ट अगर गलत कर रही है, इनजस्टिस कर रही है, लॉ को प्रॉपर फॉलो नहीं करा रही है, तो आप उसे बकायदा उसकी कार्रवाई पर टिप्पणी कर सकते हैं। और प्लीज़ यहाँ पर कमेंट सेक्शन में ये कहना बंद कर दीजिए, जज साहब मेरी नहीं सुनते, मजिस्ट्रेट साहब ने को हमने बहुत बोला नहीं सुनते, सुनाने क्यों जाते हैं, लिख कर दे दीजिए, दबाव अपने आप आएगा। सुनाना नहीं है, लिख कर देना है। और अगर वो सुना रहे हैं तो डरना नहीं है, क्योंकि सुनाने से कुछ नहीं होता है। वो जो गलत अगर आपसे करवाना चाह रहे हैं तो वो ऑर्डर में लिख के देंगे, और अगर ऑर्डर में लिख के दे दिया तो समझ लीजिए आपके लिए केस को खत्म करने का रामबाण हो गया। गलत तरीके की कार्रवाई करने के लिए आपको उकसाना, उस पर के लिए दबाव बनाना, ये उन पर भी बाध्यकारी है और वो गलत ऑर्डर देकर खुद फंस सकते हैं। इसलिए वो ज्यादातर जबानी कहते हैं, और जबानी में आपको डरने की ज़रूरत नहीं, कितना ही चीखें चिल्लाएँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जस्टिस लेने गए, न्याय के मंदिर में है, बाबा के दरबार में नहीं है, या कोई भगवान के दरबार में नहीं गए कि वहाँ पर फांसी एक ही मिनट में लग जाती है चमत्कार से, बस डंडा घुमाया फांसी हो गई। नहीं साहब, ऐसा नहीं होता है। आप में इस दबाव को झेलने की क्षमता होनी चाहिए। जेल जाने की बात पे मैं फिर आ जाता हूँ, जेल जाएँगे? नहीं साहब, इस पे जेल नहीं भेजा जाता है। आपने अपना ऑब्जेक्शन लगा रखा है। वैसे भी अब सुप्रीम कोर्ट की 2023 में गाइडलाइंस आ गई है रिसेंटली, और वहाँ पे क्लियर कह दिया कि अगर ऑब्जेक्शन, एप्लीकेशन या कुछ भी ऐसी बात जो केस को इफेक्ट कर सकती है, उससे रिलेटेड कोई भी केस में बात रह गई है, तो कोर्ट उस ऑब्जेक्शन एप्लीकेशन को डिसाइड करे बगैर अपना जजमेंट या ऑर्डर नहीं दे सकते, चाहे वो इंटरिम का ही हो। तो आपको ये बेनिफिट यहाँ मिल जाता है कि आप बाकायदा सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस का हवाला देके कोर्ट पे प्रेशर बना सकते हैं। पत्नी है, वाइफ है, मेंटेनेंस देने का कोई रीजन नहीं बनता, ऑर्डर में लिख दिया गया है तो आपकी बल्ले बल्ले है, तुरंत आप इसकी कंप्लेन करने हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक जा सकते हैं। और देखिए, आपको लगता है महँगा हाई कोर्ट जाना, सुप्रीम कोर्ट जाना, जाइए ना, खुद चले जाइए। क्यों महँगे वकील करते हैं, हर चीज वकील के पीछे खड़े होके क्यों करते हैं, खुद लड़ लीजिए केस। वकील साहब अगर महँगे लग रहे हैं, आपकी जेब में पैसा नहीं है, गरीब घर से हैं, आर्थिक स्थिति मज़बूत नहीं है, या फिर मान लीजिए पहले से इतना खर्चा हो चुका है कि अब इतना बोझ नहीं संभाल सकते, कोई बात नहीं, खुद लड़ लीजिए केस, कोर्ट आपको अलाउ करता है। बहुत लोग जाते हैं हमारे कोर्सेज में भी तैयारी करके।
आपको सिर्फ़ इतना करना है कि नॉलेज अपनी थोड़ी बढ़ा के रखनी है और बैलेंस रखनी है। रिज़ल्ट कुछ बड़ी बात नहीं है कि आपसे छोटी मोटी गलती हो सकती है, बहुत बड़ी गलती नहीं हो सकती है। और वो छोटी मोटी गलतियाँ खुद कोर्ट भी आपको कवर करने का चांस देता है। तो इतना मुश्किल नहीं है कि अगर आप वहाँ छोटी मोटी गलती करते हैं, अरे आपकी बीवी ने तो सबसे बड़ी गलती की है, झूठा केस लगा के बैठी है, आप तो सबूत दिखा रहे हैं, एविडेंस दिखा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। तो अपने ऑब्जेक्शन सारे के सारे एविडेंसेस के साथ दिखाइए, एविडेंस है तो, अन्यथा अपनी पत्नी से एविडेंस मांगकर उसका केस और खेल बिगाड़ दीजिए। आपकी पत्नी एंट्री मांगना भूल जाएगी, भाग छूटेगी और उसमें फिर आपके 340 सीआरपीसी, क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी बहुत सारे तरीके निकल के आ सकते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने पूरी कोशिश की है कि एक मैटर आपको समझ में आए। कंटेंट के अलावा प्रैक्टिकल सिचुएशंस भी काम करती हैं कि जैसे जैसे आप बराबर सलाह लेते रहें या फिर हमारे कोर्सेज में अगर ज्वाइंट रहें तो फिर वहाँ पर हम आपको सिचुएशन प्रोग्रामिंग बना के देते हैं। जैसे सिचुएशन आएगी वैसे वैसे आपको डेवलपमेंट्स देते रहते हैं। हर दिन का अलग तरीका होता है, एक दिन में चार चार गतिविधियाँ हो जाती हैं, पर वो इतनी मुश्किल नहीं होती कि उनका सॉल्यूशन नहीं होता, रिजॉल्व हो सकती है। बात सिर्फ़ इतनी सी कि मोटा मोटी आप ये समझ लीजिए इतना आसान है, चाहे वो मेंटेनेंस का केस हो, फोर नाइनटी का केस हो, डीवी का केस हो, किसी भी तरह का झूठा केस आप पे लगा हो, आसानी से इस आधार पर उसे ब्लॉक कर सकते हैं और जल्दी से जल्दी खत्म करा सकते हैं। अगर आपकी सुनवाई नहीं होती है तो आप तुरंत हाई कोर्ट जा सकते हैं इन्हीं ऑब्जेक्शंस के बेस पे और कोर्ट की लापरवाही वहाँ नज़र आएगी। आपके रिप्लाई नहीं देने पर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट कभी आपको ब्लॉक नहीं करेंगे, क्योंकि यह आपका संवैधानिक अधिकार है। और आपका एविडेंस मांगना अपने खिलाफ तो बिल्कुल सही है, क्योंकि केस क्यों चला रही है कोर्ट ये जानने का राइट आपका पहले दिन से है, जिस दिन आप कोर्ट में जाकर पहली तारीख पे खड़े होते हैं। इवन कोर्ट को पहले ही सूचित करना चाहिए कि हमने आपके खिलाफ संज्ञान क्यों लिया, हमें ये क्या साबित पाया गया। ट्रायल का विषय नहीं होता एविडेंस। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा उन लोगों।